दो करोन नौकरी दी जाएगी, क्या मीडिया भाले, मोदी जी बोले थे न, क्या हम बोले थे, अरे बोलिये न महराज, आपको भी बोलना परेगा, याद रखिएगा इस बात को, भाई मोदी जी, कोरोना था तो चुनाओ लर लिये, बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर ल बोले थे न, खाते में 15 लाग रुपया आएगा, बोले थे न, अच्छा दिन आएगा, आया क्या, मोदी जी के स्टाइल में पूछूं क्या, आया क्या, मंतरी का बेटा बनेगा सेक्रेटरी, मंतरी का बेटा बनेगा PCCI का सेक्रेटरी, और किसान मजदूर का बेटा बनेग कि आपने इस देश को सपना दिखा करके आपने इस देश के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोका किया है, यह हम नहीं बोले थे, आपको भी बोलना पर एगा याद रखियेगा इस बात को, सब की बारी आएगी इस बात को याद रखिएगा अरे हमारे लिए क्या है जब तक जेल में चना रहेगा आना जाना लगा रहेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बारी सब की आएगी इस बात को याद रखिएगा कहे थे न मोदी जी कि हर साल दो करोर रोजगार देंगे बोले थे कि नहीं बोले थे अरे बोलिये ना आप कॉंग्रेस के कार करता है भाजपा के थोरे हैं के डर जाएंगे बोलिये बोले थे ना बोले थे ना कि महंगाई कम होगी लिखारी बोले थे ने खाते में पंध्रे लाक रूपय आएगा, बोले थे ना अच्छा दिन आएगा, आया क्या, मोदी जी के स्टाइल मैं पूचू क्या, आया क्या, अब नया जुमला आया है, कि हम अगनी पथ लेकरके आए हैं, एक भाचपा का निता इमानदार है, कहलास बाज़पा की नई योजना है तयार भाजपा ओफिस में सभी नोजवान बनेंगे चोकीदार यही योजना है ना लेकिन मैं कहता हूँ बिजे बरगिया जी आपका बेटा बल्ला भूद बढ़िया चलाता है अपसद पर बैट चला रहा था उसको बिजेपी ओफिस में क्यों नहीं सिकुरिटी गार्ड बना देते हैं मंत्री का बेटा बनेगा सेक्रेटरी मंत्री का बेटा बनेगा बिसी सी आई का सेक्रेटरी और किसान मजदूर का बेटा बनेगा भाजपा अफिसमें सिकुरिटी गार्ड हाइरे हिपोक्रेसी इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं ना और बहिमानी किसको कहते हैं देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सची बोलेंगे मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगों ने मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया सब कुछ किया इस देश ने लेकिन देश अब तक इंतजार कर रहा है कि मोदी जी जो हमको कहे थे उसमें से एक भी चीज पूरा नहीं किये हैं और ये देश की जो परिस्थिती है इस परिस्थिती पे मुखड हो करके हमारे नेता बोलते हैं इस बात का हमको गर्ब है कि सरकार के सामने बिना जुके कोई लड़ता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है उसको डराना चाहते हैं उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चोकिदार मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चोकिदार ये चोकिदार नहीं है ये देश के ठेकेदार है और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविष्ट को ये ठेके पे कर देना चाहते हैं ये जो अगनीपत योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉन्फरेंस सुन रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह दे कि अगनीपत योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिरेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश क के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंपल सवाल है कि जो भरतियां हो रही थी वो भरती होगी की नहीं होगी सवाल नमबर एक सिंपल बात है पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो स साल में अब तीसरा साल है 50,000 लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया बहाना दिया गया कि कोरोना था इसलिए भरती नहीं किये हाई मोदी जी कोरोना था तो चुनाव लर लिये बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिये सब जगा चुना हो गया उत्तर प्रदेश का चुनाव हो गया बुल्डोजर बाबा आ गए लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई ये बैमानी है कि नहीं है रोजगार देने में कोडोना है अचुनाव लरने में कोडोना नहीं है और अगर आप बैकलोग को देखेंगे 50,000 को अगर माल ने तब भी देड़ लाख बाहाली होनी चाहिए थी देड़ लाख ये बाहाली नहीं कर रहे है देड़ लाख बाहाली ये करेंगे कि नहीं करेंगे इसको ये नहीं बता रहे है उपर से येक नया उयोजना ले करके आ गए है तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहां मम्मी दूध पिला दो दूध पिला दो मम्मी उसको उठा करके अल्मीरा पे बिठा दी बच्चा मम्मी को यह नहीं कहता है कि मम्मी दूध पिला दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अलवीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे हर साल दो करोर नौकरी इन्होंने हर साल दो करोर नौकरी नहीं दी उपर से एक नया योजना लेकर के आ गए है पूरा का पूरा भाजपा के तंत्र को उसमें लगा दिये हैं कि आप बताइये कि अगनी पत्च के क्या फाइदे हैं अरे सिंपल सी बात है, बिहार में एक कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खरावी होती है उसका खरावी छुपा करके आपके घर पे कोई समान बेचने के लिए आता होगा तो उस समान का सब कुछ अच्छा अच्छा ही बताता होगा आप टेन में जब जाते होंगे बस में जाते होंगे तो जब जूसर बेचने वाला आता है तो एक संतरा से आपको एक गिलास जूस निकाल करके दिखाता है और वही जूसर जब आप घर पे ले करके जाईएगा तो आधा गिलास जूस भी आपको आपके घर में नहीं निकलेगा ये जो बेचने की मानसिक्ता होती है इस बेचने की मानसिक्ता के खिलाफ है ये सत्यागरह दो लोगों के बीच में है जावेद अख्तर ने लिखा है एक हमारी एक और उनकी मुल्क में है आवाजे दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठे हुए है एक वो आवाज है जो देश को बचाना चाहता है वो सरकों पे खड़ा वो जंतर मंतर पे बैठा हुआ है वो सत्यागरह कर रहा है और ये सत्यागरह हम इसलिए कर रहे हैं कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है जूट है कि ये लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं पर्मानेंट बहालियां नहीं होगी अगर ये पर्मानेंट बहाली क करना चाहते हैं तो सिर्फ Central Government में 28 लाख पोस्ट खाली है यह permanent बहाली बंद करके ठेका करण के फाइदे देश को समझा रहे हैं तो जब भी देश में कोई ठेका करण किया तो देश का क्या होगा एक बार आप इस बात पर विचार कीजिएगा कि अगर एर इंडिया नहीं रहेगा अगर नहीं होगा एर इंडिया तो क्या करेंगे जोती रादित सिंधिया समझना है कि नहीं समझना है आप हमको बताईए कि सरकारी रेलवे नहीं होना चाहिए सरकारी PSNL नहीं होना चाहिए, इनके हिसाब से सेना में नियमित नौकरी नहीं होनी चाहिए, जब सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए, तो सरकारी परधानमंत्री लेकर के ढोल बजाएंगे, फिर सरकारी परधानमंत्री भी क्यों होना चाहिए, सरकारी संसद भी क्यों होना देश का मतलब होता है देश की राश्ट्रिय संपत्ती देश का मतलब होता है देश के लोगों का सम्मान इसलिए मैं आप तमाम लोगों से यागरह करने के लिए आया हूँ कॉंग्रेस पार्टी की लराई सिर्फ अपने नेता को बचाने की लराई नहीं है कॉंग्रेस पार्टी की लराई इस देश को बचाने की लराई है वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है जिस देश को नहरू मौला नाबूल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बच करते हैं और उस संभिधान को हमने बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने बनाया है इसलिए कहावत कही जाती है जाके पैर न फटे विवाई वो का जाने पीर पड़ाई जो पार्टी देश को आजादी दिलाई है वही पार्टी इस देश की आजादी की रक्षा कर सकती है इसी आ शुक्रिया बहुत बहुत धन्नेवाद है कि यह थे कनया कुमार जावाला लेरो विश्वे विद्धाले के छात्रसंग के पूर्व सांसद पूर्व अद्धिक्ष अभी मैं नीरज दांगी साब को अन्रोद करूगा वहां के बात रखें इसके